Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the hyperhidrosis. HYPERHIDROSIS की ऐसी कंडीशन कि किसी भी व्यक्ति को जो पसीना है वो काफ़ी ज़्यादा आता है, तो हाथ और पैर में ज़्यादा पसीना आने की जो समस्या है उसको हम मेडिकल टर्म्स में हम कहते हैं HYPERHIDROSIS, और उसको हम दूसरे वर्ड में ऐसे भी कहते हैं कि EXCESSIVE, EXCESSIVE SWEATING। कि आपको EXCESSIVE SWEATING जो है वो प्रोड्यूस होता है आपके बॉडी के अंदर, और उसमें भी स्पेशली कि जो कुछ बॉडी पार्ट्स जैसे कि आपके हाथ का ये जो रीजन, हाथ की हथेलियों के अंदर, एज वेल एज जो आपके पैर होते हैं और पैर के नीचे वगैरह जो है वो काफ़ी एक्सेसिव अमाउंट के अंदर पसीना जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो ये समस्या को हम HYPERHIDROSIS कहते हैं, और इसका किस तरह से हम इलाज कर सकते हैं, कौन से ट्रीटमेंट्स होती है, फिर वो होने के जो रीजंस हम कहते हैं, ये होने के रीजंस एज वेल एज जो साइन एंड सिम्टम्स हम कहते हैं, एंड किस तरह से उसके ट्रीटमेंट की जाती है, मेडिसिन एज वेल एज जो एंटी परस्पायरेंट एजेंट जो कि हम बात करते हैं कि जो, अ, पसीना जो है वो कम अमाउंट में प्रोड्यूस करवाने में हेल्प करती है। तो ये सभी को हम ये लेक्चर में स्टडी करेंगे। EXPERT LECTURE by Amar sir, ASSISTANT PROFESSOR, FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you friends for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए ऐप गूगल प्ले स्टोर पर से। अगर आपके पास iPhone है तो डाउनलोड करिए ऐप फ्रॉम ऐप स्टोर। तो यहाँ पे समझिए सबसे पहले HYPERHIDROSIS के बारे में कि जिसको हम कहते हैं EXCESSIVE SWEATING, मतलब कि ज़्यादा अमाउंट के अंदर ज़्यादा पसीना जो है वो आता है किसी भी पर्सन को, तो वो हम कहते हैं HYPERHIDROSIS। तो यहाँ पे समझिए point to point, HYPERHIDROSIS is a condition, it is a condition या फिर हम कहें कि सिम्टम भी है, characterized by abnormally, characterized by abnormally increase in a sweating. Sweating मतलब कि जो पसीना आता है वो, तो पसीना आने का जो प्रोसेस है वो काफ़ी इंक्रीज होता है in excess of that require for regulation of our body temperature. In excess, कि जो रिक्वायर होता है हमारी बॉडी का जो रेगुलेशन होता है कि हमारा बॉडी का जो टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन रखने के लिए जो है हमें पसीना जो है वो प्रोड्यूस होता है। कि जो नेचुरल मैकेनिज्म है बॉडी के अंदर कि जिससे रेगुलेशन होता है हमारा बॉडी टेम्परेचर और वो हमारी हेल्दीनेस का एक जो है वो दायरा हम कह सकते कि कोई हेल्दी है कि जब रेगुलेशन आपके बॉडी के अंदर अच्छे से हो रहा है। बट एबनॉर्मली जब पसीना काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस होता है और जिसको हम कह सकते हैं कि EXCESSIVE SWEATING. EXCESSIVE SWEATING मतलब कि आपकी जो हाथ की हथेलियाँ है हमेशा क्या रहती है, वेट रहते हैं। कि जैसे आपने पानी से हाथ धोया हो और जैसा हमारा हैंड होता है वैसा हैंड कि ये जो यहाँ पे देख रहे हैं कि वेट पाल्म, कि आपकी जो हाथ की हथेलियाँ होती है हमेशा गीली रहती है, वेट रहते हैं और कई बार यहाँ से पर्सन्स को ड्रॉप्स भी नीचे गिरते हैं पसीने के। तो ऐसी कंडीशन को हम मेडिकल टर्म्स के अंदर HYPERHIDROSIS कहते हैं। And it is abnormally excessive sweating that is not necessary related to heat और एक्सरसाइज। तो ये समझिए, that is not necessarily related to the heat और एक्सरसाइज। ऐसा नहीं कि यूजुअली जो गर्मी होती है तब तो पसीना आता है, वो नॉर्मल चीज़ है कि आप, अ, समर में आप देखिए कि जब गर्मी होती है काफ़ी तो हमें पसीना आता है, बट जब आप समझो कि फ़ैन चालू करते हैं, एसी चालू करते हैं या फिर ठंडी हवा में जाते हैं तो तुरंत वो जो पसीना आना जो है वो कम हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है। बट समझो कि आप गर्मी के अंदर एसी में बैठे हो फिर भी आपको पसीना आ रहा हो तो वैसी कंडीशन को हम HYPERHIDROSIS कहते हैं। इवन समझिए कि आपने एक्सरसाइज ना की हो, नॉर्मल आपके घर पे ही आप बैठे हैं, ना ही कोई ऐसा कोई हैवी वर्क कर रहे हैं, फिर भी पसीना आता है, that means the symptom HYPERHIDROSIS। तो इसको हम कहेंगे HYPERHIDROSIS। तो सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि हमारी स्वेट ग्लैंड क्या है। तो ऐसे ग्लैंड की जो हमारे स्किन के अंदर प्रेजेंट होती है कि यहाँ पे जो है वो पोर्स होते हैं ऊपर की ओर, कि यहाँ पे देखिए ये जो पोर है, these are the pores which are available on our skin. कि जो स्वेट ग्लैंड और इसका जो मेडिकल टर्म में जो हम नाम देखें तो that is eccrine sweat gland, यहाँ पे आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर। तो यहाँ से उसका जो स्टार्ट होता है और उसका जो ओपनिंग है वो हमारे स्किन के ऊपर के लेयर्स में, जिसको हम कहते हैं हमारे पोर्स। तो ये जो पोर्स है वो रिलीज करते हैं, अ, वाटरी स्वेट के, जिसको हम कहते हैं पसीना हमारा। तो A sweat gland also known as a sudoriferous और sudoriparous glands from Latin sudor that means sweat. कि लेटिन में सुडर जो वर्ड है उसका मतलब होता है sweat. Are small tubular structure of the skin that produce the sweat. के एकदम छोटे से ट्यूबुलर स्ट्रक्चर यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ट्यूब जैसा ही स्ट्रक्चर होता है और वो हमारे स्किन के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो ये ग्लैंड का मेन काम ही होता है कि प्रोड्यूस करना स्वेट, और जिसके कारण हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है। Sweat glands are a type of exocrine gland कहा जाता है उनको। तो ये एक आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एमसीक्यू के अंदर यहाँ से पॉइंट पूछा जा सकता है कि sweat glands are which type of gland, they are exocrine gland, which are glands that produce and secrete substance onto an epithelial surface by way of duct. कि यहाँ पे जो डक्ट है और ये डक्ट का जो ओपनिंग है वो स्किन के सरफेस ऊपर होते हैं, और ऐसे एक नहीं बहुत सारे ऐसे स्वेट ग्लैंड हमारे स्किन के लेयर्स ऊपर प्रेजेंट होती है और उनका मेन काम होता है टू प्रोड्यूस अ स्वेट। तो पीपल विथ HYPERHIDROSIS में experience sweat so much that is that it soaks through the cloth और ड्रिप ऑफ द हैंड्स। तो ये समझिए यहाँ पे कि जो बाजू में डायग्राम है वो वहाँ पे आप ध्यान रखिए कि people with HYPERHIDROSIS may experience sweat और so much that is soak through the cloth और ड्रिप ऑफ हैंड्स। कि यहाँ से कि आप, अ, जो है किसी, अ, क्लोथ से आप उसको सोक करें, एज वेल एज, अ, यहाँ से नीचे ड्रिप गिरे उसके, कि जो हम ड्रिप कहे या फिर उसके जो ड्रॉप्स नीचे गिरे, इस टाइप का जो है वो स्वेट प्रोड्यूस होता है इन HYPERHIDROSIS। Beside, uh, disrupting, uh, normal daily activities, this type of heavy sweating can cause social anxiety and embarrassment. किससे क्या होता है कि, अ, सोशली एंजाइटी आपको रहती है, सोशली आपको थोड़ा, अ, साई जैसा फील होता है कई बार कि जैसे मतलब कि जो HYPERHIDROSIS के जो पेशेंट्स होते हैं कि वो कई बार साई फील करते हैं, उनको कई बार शर्म आती है ऐसे कंडीशन के कारण, ऐसे अनुभूति करते हैं, बट ये जो है ऐसे कंडीशन के उसको लाइटली लेने लेना चाहिए किसी को भी। तुरंत उसका अच्छे से डायग्नोसिस करवाना चाहिए कि जब आपके हाथ की हथेलियों के अंदर बिना किसी रीजंस के इस तरह के EXCESSIVE SWEATING जो है वो प्रोड्यूस हो, और रीज़न ये कि पसीना तब आता है कि जब गर्मी होती है, आप हैवी एक्सरसाइज करते हैं, वॉकिंग करते हैं, रनिंग करते हैं, तो उस वक्त जो है वो पसीना आना नॉर्मल है, बट आप कोई एक्सरसाइज भी नहीं करते, आप जस्ट बैठे हुए हैं, इवन आपके आसपास अच्छी हवा चल रही है, फिर भी इस तरह से स्वेटिंग प्रोड्यूस होता है, तो उसका ज़रूर से जो है वो डायग्नोसिस करके फर्दर ट्रीटमेंट करवाना ज़रूर होता है। तो HYPERHIDROSIS के आप कुछ देखें तो ये है कि ये हमारे ड्राई हैंड की जो कम्प्लीटली ड्राई होते हैं, कि वहाँ पे मॉइस्चर बहुत ही कम है, कम्प्लीटली ड्राई हैंड है। फिर second that are the normal hand, कि वहाँ पे मॉइस्चर भी प्रॉपर अमाउंट में है। थर्ड ऐसे कि जो ह्यूमिड हैंड्स, कि समझे कि आपके हाथ थोड़े से ह्यूमिड हो वैसे, तो जिसके कारण कई बार कोई चीज़ आपके हाथ में से गिर भी जाए, ऐसी कंडीशन होती है due to the humid hands. और इवन समझे कि आप हाथ में सॉल्ट लोगे तो भी वो जल्दी से मॉइस्चर वाला हो जाएगा, तो वो हो गई आपके humid hands. But wet hand, तो मतलब कि अब जो आपके हैंड है नीचे वाली जो कंडीशन that is कि HYPERHIDROSIS, कि समझे कि आप हाथ में कोई पाउडर लेते हैं ऐसा कि जो सॉल्यूबल हो जाए, ऐसा कि लाइक आपने सॉल्ट लिया है, सॉल्ट थोड़ी देर आप हाथ में रखते हैं तो थोड़ी देर के बाद सॉल्ट जो है वो कम्प्लीटली डिजॉल्व हो जाएगा due to the excessive sweat of your body. Same like that number पाँचवें कंडीशन में सोक्ड एंड ड्रिपिंग हैंड्स, कि यहाँ से नीचे पानी के ड्रिप ड्रॉप्स जो है वो नीचे गिर रहे हैं, इतना EXCESSIVE SWEATING है। और soaked and very dripping hands, तो ये नंबर चार, पाँच और छः की जो कंडीशन है उसको हम HYPERHIDROSIS के अंदर जो है वो रख सकते हैं कि जो है EXCESSIVE SWEATING। और ऐसी कंडीशन में आप समझो कि आपके हाथ में नमक रखोगे और थोड़ी देर हाथ उसके ऊपर रख दोगे तो ऑटोमेटिकली वो डिसॉल्व हो जाएगा due to the this water, कि जो एक्सेसिव वाटर स्वेटिंग जो प्रोड्यूस होता है, तो ये होते हैं उसके साइन हम कहें कि EXCESSIVE SWEATING प्रोड्यूस होना। रीजंस जानते हैं तो excessive sweating can have causes that aren't due to the underlying disease. कैसे नहीं कि कोई disease, but this is one of the symptom. HYPERHIDROSIS is, मैं यहाँ पे आपको समझाऊँ तो HYPERHIDROSIS is a one of a symptom, it is one type of symptom.
कि कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशंस कि उनके जो सिम्टम्स होते हैं तो वैसे सिम्टम के तौर पे कई बार HYPERHIDROSIS जो है वो देखने को मिलते हैं कुछ पेशेंट्स के अंदर, वो हम आगे सीखेंगे। अभी जस्ट हम नॉर्मल कोजेस के बारे में समझते हैं कि causes and reason for HYPERHIDROSIS। तो over active nerves, over active nerves associated with the sweat gland, कि हमारी जो स्वेट ग्लैंड है उसके साथ जो एसोसिएटेड न्यूरॉन्स होती है, नर्व्स है, वो ओवर एक्टिव है। ओवर एक्टिव होने के कारण क्या होती है कि वो स्वेट ग्लैंड को ऐसे इम्पल्सेस भेजती है कि उसके कारण ये ग्लैंड जो है वो एक्सेसिव अमाउंट के अंदर स्वेट प्रोड्यूस करती है और सीक्रेट करती है, जिसके कारण जो है वो आपको पसीना ज़्यादा आता है। Second that is nervousness, second that is the nervousness. एक तो ओवर एक्टिव नर्व्स और सेकंड जो है कि नर्वसनेस, कि जब कोई पर्सन काफ़ी नर्वस होता है तो उस वक्त भी, अ, जो है वो आप पसीना आता है कि इवन आप ऐसे में बैठे हो, नर्वस हो, थोड़ा कोई डर हो ऐसा, तो भी पसीना आना स्टार्ट हो जाता है। तो वो, अ, भी एक रीज़न है कि काफ़ी दिनों तक आप इस तरह से नर्वस रहते हैं, काफ़ी स्ट्रेस में रहते हैं। That is also a reason for HYPERHIDROSIS, because stress, nervousness के कारण दूसरे भी अंडरलाइंग डिसीज हो सकते हैं और उनके कारण ये जो है EXCESSIVE SWEAT प्रोड्यूस हो सकता है। फिर ऐसे आप हैवी एक्सरसाइज करते हैं daily being in a hot environment, कि एक तो एनवायरनमेंट काफ़ी हॉट है और ऐसे हॉट एनवायरनमेंट के अंदर आप हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो उसके कारण भी आपको एक्सेसिव पसीना जो है वो प्रोड्यूस होगा। And number five, spending time in sauna, मतलब कि जो स्टीम बाथ के लिए जो रूम होता है कि सोना स्टीम बाथ जो हम बात करते हैं कि कुछ लोगों को आदत होती है स्टीम बाथ लेने की, तो ऐसे स्टीम बाथ के अंदर आप स्टीम बाथ लेते हैं और उसके लिए जो रूम होता है उसको हम कहते हैं सोना। तो काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिव टाइम आप समझो कि सोना के अंदर, अ, बिताते हैं कि जो कहते हैं हम the room for a steam bath, तो उसके कारण भी आपको EXCESSIVE SWEAT प्रोड्यूस हो सकता है। The entire body sweat excessively, sometime only a part of body, part of the body sweat. यहाँ पे समझे उसके सिम्टम्स। तो कई बार क्या होता है, समटाइम बॉडी स्वेट्स एक्सेसिवली, पूरी बॉडी के अंदर सभी के समझे कि आपके अंडर आर्म से आपके बैक का पोर्शन है, सभी जगह पे EXCESSIVE SWEAT प्रोड्यूस होता है। और कई बार सिर्फ किसी पार्ट्स के अंदर, कोई भी पार्ट लाइक कि समझो कि हम पाम जो हमारी होती है, हाथ की हथेलियाँ होती है, वहाँ पे EXCESSIVE SWEAT प्रोड्यूस होता है।
Sweating disturb the daily routine lifestyle, और उसके कारण क्या होगा कि आपकी डेली रूटीन लाइफस्टाइल जो है वो डिस्टर्ब होती है। SWEATING cause emotional distress और सोशल विड्रॉवल, कि कई बार आपको ऐसा डर रहता है आपके स्वेट के कारण, किसी जगह पे जाने से आपको डर लगता है क्योंकि आ, सब नॉर्म सभी जो पर्सन है वो नॉर्मल बैठे और आप जो है वो EXCESSIVE आपको पसीना आता हो तो उसके कारण भी आपको थोड़ा मन में ऐसा डर जैसा फील हो जाता है, साय फील करते हैं आप, एज वेल एज जो हम कहते हैं कि शर्मिंदगी आप अनुभव करते हैं शर्मिंदगी का। तो ऐसे इमोशनल डिस्ट्रेस जो है वो पेशेंट के अंदर हम देखते हैं as a sign and symptom. People suddenly began to sweat more than usual sweat, कि दो पर्सन आप कंपेयर करो तो एक पर्सन जो है वो नॉर्मली बैठा है और दूसरे को अचानक से EXCESSIVE SWEATING प्रोड्यूस होगा, तो वो एक सिम्टम होगा HYPERHIDROSIS का। पीपल एक्सपीरियंस नाइट स्वेट, ये खास इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि रात को जो है वो EXCESSIVE पसीना आता है। People experience night sweat for no apparent reason, बिना किसी रीज़न के ही अचानक से आपको नाइट में EXCESSIVE स्वेट जो है वो प्रोड्यूस होता है। कि इवन आप अच्छे से फैन चालू करके बैठे हो, एसी में सो रहे हो, फिर भी EXCESSIVE स्वेट प्रोड्यूस होना, that is also a sign and symptom of a HYPERHIDROSIS. तो अब जानते हैं डायग्नोसिस करवाना क्यों जरूरी है। The chances of following condition if you have a EXCESSIVE sweat from many days affecting your daily life. तो अभी जो हमने कोजेस देखे तो उसमें एक कोज था कि EXCESSIVE, EXCESSIVE exercise in hot condition, कि गर्मी के अंदर आप EXCESSIVE जो है वो एक्सरसाइज कर दे तो वो टेम्पररी रहेगा कि एक या दो दिन समझो कि आपने गर्मी के अंदर एक्सरसाइज की तो उसके कारण जो है वो आपका स्वेट जो है वो प्रोड्यूस हुआ है। बट दूसरी कंडीशन ये है कि जब आप समझो कि गर्मी के अंदर एक्सरसाइज करना कम कर देते हैं, हैवी एक्सरसाइज के बजाय लाइट एक्सरसाइज करते हैं, तो ऑटोमेटिकली पसीना जो है वो आपका रिड्यूस हो जाता है, तो उसको हम HYPERHIDROSIS नहीं कहेंगे। बट समझो कि ये जो है वो रूटीन बन गया है आपके लाइफ के अंदर, काफ़ी दिनों से आपको ये चीज़ जो है वो अफेक्ट कर रही है कि यहाँ पे जो लिखा है कि chances of following condition if you have a EXCESSIVE sweat from many days that affecting your daily life, कि आपके डेली लाइफ को अफेक्ट करे ऐसा स्वेट काफ़ी दिनों से आपको आ रहा है, तो फॉलोइंग कंडीशन हो सकती है, जैसे कि first that is a diabetes, कि डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स होते हैं उनको कई बार ये सिम्टम डेवलप होते हैं स्वेट प्रोड्यूस होना, EXCESSIVE SWEATING, और वो भी कई बार रात के अंदर पसीना आता है या फिर अचानक से कहीं बैठे हो और शुगर में प्लस माइनस हो तो भी उनको पसीना आता है, कि जो हम कहते हैं EXCESSIVE SWEAT, HYPERHIDROSIS। Second that is menopause. Second that is menopause associate hot flashes, कि मेनोपॉज एसोसिएटेड जो हॉट फ्लैशेस होते हैं उसके अंदर भी EXCESSIVE SWEAT प्रोड्यूस होता है। तीसरा जो रीज़न है दैट इज थायराइड प्रॉब्लम, कि थायराइड प्रॉब्लम में भी हार्मोनल इम्बैलेंस होता है और हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर लो ब्लड शुगर, ये एक खास कि ब्लड शुगर हायर नहीं बट ब्लड शुगर आपका काफ़ी लो रहता हो तो वैसे कंडीशन में भी HYPERHIDROSIS हो सकता है। एज अ सिम्टम फिर सम टाइप ऑफ कैंसर्स उसका एक रीज़न बन सकते हैं, हार्ट अटैक। फिर number seven nervous system related disorder से, एंड नंबर एट इन्फेक्शन। तो ये आठ ऐसे कंडीशन है कि ऐसे कंडीशन कि उनके सिम्टम होते हैं कि जब ऐसे कंडीशन किसी को होते हैं कि लाइक किसी को अचानक से हार्ट अटैक आता है तो उससे पहले जो है वो थोड़ा बहुत सिम्टम्स डेवलप होते हैं HYPERHIDROSIS के। इवन समझो कि किसी का लो ब्लड शुगर का प्रॉब्लम है तो उस वक्त भी ये सिम्टम डेवलप हो सकता है। फिर नर्वस सिस्टम रिलेटेड कोई डिसऑर्डर से तो ये कंडीशन को लाइटली नहीं लेनी चाहिए, तुरंत ही आपको अच्छे से डॉक्टर को दिखा के आपको अपना डायग्नोसिस करवाना चाहिए कि must do diagnosis in HYPERHIDROSIS। तो अब जानते हैं उसके ट्रीटमेंट्स के कि how we can manage this condition, what is the management of HYPERHIDROSIS। तो HYPERHIDROSIS के मैनेजमेंट या फिर ट्रीटमेंट के अंदर सबसे पहले तो using aluminium base anti perspirant products. Anti perspirant product मतलब कि ऐसी प्रोडक्ट की जो टेम्पररी जो है वो स्वेट प्रोड्यूस होना जो है वो कम कर दी है, कि जिसको एंटी परस्पायरेंट एजेंट कहे जाते हैं। और ये एजेंट जो जेल्स होती है, क्रीम्स होते हैं, पाउडर बेस भी होते हैं कि वो जो है वो आप अप्लाई, इवन कुछ डिओड्रेंट्स होते हैं वो भी इस टाइप के प्रोडक्ट्स होते हैं कि जो, अ, एंटी परस्पायरेंट एजेंट जो है वो कहे जाते हैं, वो हम टेम्पररी यूज़ कर सकते हैं पेशेंट के लिए। देन बाथिंग डेली, Bathing daily and wearing clothing made of natural materials that allow the skin to breathe and may help to reduce the sweating. तो मतलब कि आप ऐसे कपड़े पहने कि जो आपकी स्किन जो है उसके जो पोर्स है उनको ब्लॉक ना करें या फिर उनको अच्छे से ब्रीथिंग करने के लिए इंड्यूस करें और ऐसे नेचुरल मटेरियल जैसे कि आप कॉटन के कपड़े पहनते हैं, ऐसे थोड़े खुले कपड़े पहनते हैं कि जिससे आपके बॉडी के अंदर भी जो है वो हवा जा सके थोड़ी बहुत और जिसके कारण आपकी जो स्किन है वो अच्छे से ब्रीथ कर सके। एंड दूसरे जो ऑप्शंस होते हैं प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस के। तो ये है हमारे पास different options of a management and treatment of hyperhidrosis की, जिसके अंदर first aluminium based antiperspirant, number second की डेली अच्छे से बाथिंग लेना और साथ में ऐसे कपड़े पहनना कि जिससे आपकी स्किन जो है वो अच्छे से ब्रीथिंग कर सके और स्पेशली जो नेचुरल मटेरियल्स के लाइक उसमें कॉटन ज़्यादा हम प्रीफर करवा सकते हैं। And third that is prescription based tablets की जो अच्छे से डायग्नोसिस करने के बाद ही जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है पेशेंट को। तो जानते हैं डिटेल में आप आगे। तो ट्रीटमेंट ऑफ HYPERHIDROSIS की aluminium chlorohydrate is use in a regular antiperspirant. Antiperspirants की जो प्रोडक्ट्स लाइक आपने देखा होगा कि ऐसे रोल ऑन डीओ आते हैं, as well as antiperspirant के लोशन अवेलेबल होते हैं कि वो आप अप्लाई करो तो उससे कारण जो है वो स्वेट ग्लैंड जो है वो काफ़ी कम अमाउंट में पसीना प्रोड्यूस करती है। तो उसके अंदर मेन बेसिक जो इंग्रेडिएंट होता है कि जिसकी कैपेसिटी है रिड्यूस करवाना आपके स्वेट को, दैट इज एल्यूमिनियम क्लोरोहाइड्रेट कि जो एंटी परस्पायरेंट एजेंट है। Very very most important point. Then hyperhidrosis require solutions और gel with a much higher concentration. अब ये जो होते हैं ये डिओड्रेंट्स के कैटेगरी में आते हैं, एंटी परस्पायरेंट के जो एक कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं, वो एक कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स है कि ये टेम्पररी आपका जो है वो आपको अच्छे डिओड्रेंट का भी काम करते हैं और साथ में उसके अंदर एंटी परस्पायरेंट ऐड किए होते हैं कि वो आपका पसीना भी कम अमाउंट में प्रोड्यूस करते हैं। बट जब HYPERHIDROSIS के पेशेंट होते हैं तो उनको काफ़ी हायर कॉन्सेंट्रेशन में ये एंटीपर्सपायरेंट चाहिए कि जो, जो EXCESSIVE SWEATING को कंट्रोल कर सके। This antiperspirant solutions और hyperhidrosis gels are especially effective for treatment of axillary और अंडर आर्म रीजन।
कि यूजुअली अंडर आर्म्स या फिर जो एक्सिलरी जो हम कहते हैं ट्रीटमेंट, उसके अंदर ये हम यूज़ कर सकते हैं पेशेंट के लिए कि जो सॉल्यूशन होते हैं या फिर उनके जेल होते हैं। Second that is prescription based medications call anticholinergics. Anticholinergics की जो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है कि जो ओरली दी जाती है पेशेंट को, टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं कि लाइक प्रोपेंथेलिन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रोपेंथेलिन ब्रोमाइड के tablets 15 M G strength R X only because ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन से और प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद ही प्रिस्क्रिप्शन उसका जो है वो लिखा जाता है पेशेंट के लिए। Then glycopyrronium bromide, glycopyrronium bromide की ग्लाइकोपोरियम, ग्लाइकोपोरियम ब्रोमाइड यहाँ पे देख सकते हैं, उसके टैबलेट्स वन एम जी और ग्लाइकोपायरोलेट के टैबलेट्स की जो है ग्लाइकोलेट टू। तो ये दोनों आर एक्स ओनली है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन, ये सभी प्रिस्क्रिप्शन वाली है। फिर ऑक्सीब्यूटिनिन है, मिथांथेलिन है एंड बेंजाट्रोपिन। तो ये सब ऑप्शन है ट्रीटमेंट फॉर HYPERHIDROSIS के लिए। तो ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस की जो है कौन से फार्माकोलॉजिकल क्लास के मेडिकेशन है, तो these are all है एंटीकोलिनर्जिक्स। उसके बाद आप देखिए उनके साइड इफेक्ट्स भी है। तो their side effects are dry mouth, क्योंकि एंटीकोलिनर्जिक्स का ये मेन साइड इफेक्ट होता है कि ड्राई माउथ होना, यूरिनरी रिटेंशन होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, पेशेंट को विजुअल डिस्टर्बेंस होते हैं इसके अंदर, such as mydriasis, that is dilation of the pupils, कि विजुअल डिस्टर्बेंस हो जाता है डायलेशन होने के कारण प्यूपिल्स के, and cycloplegia are the side effects of this anticholinergics के जो यूज करते हैं हम for the treatment of HYPERHIDROSIS. फिर आता है एक option treatment of HYPERHIDROSIS by using the injection of botulinum, botulinum toxin type A can be use to block neural control of sweat gland. कि स्वेट ग्लैंड को कंट्रोल करने वाली जो न्यूरॉन्स, क्योंकि हमने एक रीजन देखा था कि hyper active neurons, hyper active nerves की जो EXCESSIVE SWEATING प्रोड्यूस करने के लिए आपके जो ग्लैंड है उनको कमांड भेजती है। तो अब समझो कि हम ऐसा सोचे कि ये न्यूरॉन जो है वो हाइपर एक्टिव है, उसको अंडर एक्टिव कर दे, तो उसके कारण इंजेक्शंस दिए जाते हैं पेशेंट को of botulinum toxin type A.
Botulinum toxin type A की जो प्यूरिफाइड न्यूरोटॉक्सिन कॉम्प्लेक्स होता है कि जिसके 100 यूनिट्स प्रिस्क्रिप्शन बेस ही रहता है और प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन के अंडर में ही ये यूज़ किया जाता है। The effect can last from 3 to 9 months depending on the site of injection. Effect can last from 3 to 9 months and this has been approved by USFDA. FDA के द्वारा अप्रूवल प्रोडक्ट है ये, but, uh, the Botox injection tend to be painful. ये इंजेक्शन जो है वो काफ़ी पेनफुल होते हैं पेशेंट के लिए एंड उसके पेन जो है उसको रिड्यूस करने के लिए हम जो है वो कोल्ड कॉम्प्रेस के टेक्निक यूज़ करते हैं, that is the application of ice at the site of injection. तो various measures have been tried to minimize the pain, one of which that is application of ice. के जो पेन होता है उसको रिड्यूस करने के लिए, उसका सेंसेशन कम करने के लिए इंजेक्शन देने के बाद वहाँ पे आइस जो है वो लगाया जाता है जिसके पेन जो है वो पेशेंट का रिड्यूस हो सके। फिर एक ऑप्शन है हमारे पास सर्जरी का कि आगे की मेडिकेशन से या फिर ऑप्शन से पेशेंट का ये HYPERHIDROSIS ठीक नहीं हो रहा है तो ऑप्शन रहता है सर्जरी का कि स्वेट ग्लैंड का ही रिमूवल कर देना, कि सर्जरी करके स्वेट ग्लैंड को रिमूव करना, कि जो एक्राइन स्वेट ग्लैंड है समझो कि ये ग्लैंड को ही हम रिमूव कर देते हैं बाय द सर्जरी, कि ये जो ग्लैंड है यहाँ से उसको समझो कि आपने रिमूव करवा दिया, तो ग्लैंड नहीं होगी तो ना ही ये उसके ओपनिंग्स रहेंगे और ग्लैंड ही आपने वहाँ से सर्जरी करके रिमूव करवा दी है तो ग्लैंड नहीं होगी तो स्वेट जो है वो प्रोड्यूस नहीं होगा, कि जो एक्सेसिव प्रोड्यूस होता है उसके अमाउंट में हम रिड्यूस करवा सकते हैं। स्वेट ग्लैंड रिमूवल और destruction of is one of the surgical option available for axillary hyperhidrosis, excessive underarm perspiration. कि अंडर आर्म्स के अंदर सबसे ज़्यादा ऐसा होता है तो स्वेट ग्लैंड को हम रिमूव करवा सकते हैं कि जो एक्सिलरी HYPERHIDROSIS हम कहते हैं। There are multiple method for sweat gland removal और डिस्ट्रक्शन। बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स है कि जिससे आप ये प्रोसेस करवा सकते हैं, जैसे कि स्वेट ग्लैंड का सक्शन करवाना, उनको सक्शन करवाते हैं, then retrodermal curettage, axillary liposuction और उसके अलावा जो लेज़र ट्रीटमेंट्स होते हैं वेसर और लेज़र स्वेट एब्लेशन। तो ये सब टेक्निक की जो सर्जरी है।
तो ये था हमारा special lecture on hyperhidrosis. So thanks friend for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। ज्वाइन कर सकते हैं WhatsApp groups nine four two six one eight zero three six, access कर सकते हैं study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.